Hello, this is Amit Singh, welcome to our channel film with Amar. तो आजकल mouse का प्राइस दिन पर दिन बढ़ते बढ़ते आज एट हंड्रेड से लेकर के थाउजेंड तक पहुंच चुका है। तो हमें अनफॉर्चुनेटली लोकल माउसेज यूज़ करने होते हैं जो 500 के आसपास हमें मिल जाते हैं। उसी सेगमेंट में के एक mouse आज हमारे पास है जो है portronics का mouse. चलिए आज इसकी Unboxing करते हैं। तो ये है toad 11 का wireless mouse जो कि 2.4 GHz पे काम करता है। और इसकी पैकेजिंग की बात करें तो बहुत ही सही पैकेजिंग की है कंपनी वालों ने। लग रहा है कि कंपनी ने आधे पैसे पैकेजिंग पे खर्च कर दिए हैं। चलिए फिर देखते हैं। और ये है हमारा mouse जिसमें आपको एक मिल जाता है रिसीवर। और इसकी ओवरव्यू की बात करें तो ये हमारे पास अवेलेबल है ब्लू एंड वाइट कलर में, जो कि आपको ब्लैक एंड वाइट में भी मिल जाएगा। और इसकी कंफर्ट की बात करें तो वाह, this is really so comfortable. So चलिए देखते हैं इसमें कौन सी बैटरीज लगती हैं। और इसमें दो ट्रिपल ए की बैटरी पहले से हैं जो कंपनी ने नहीं दी है, मैंने खुद से लगाई है। तो इसमें दो बैटरी के साथ आप इसको यूज़ कर सकते हैं। और इसकी सेंसर की बात की जाए तो सेंसर के बारे में बेस्ट पार्ट ये है कि it can be use on any surface. इसे आप किसी भी सरफेस पे यूज़ कर सकते हैं, आइदर uh, ये रग्ड हो या फिर स्मूथ सरफेस हो। कभी-कभी होता क्या है ना कि आप mouse यूज़ कर रहे हो और बहुत ही स्मूथ सरफेस है ना, तो उसमें आपका mouse अच्छे से वर्क नहीं करता है। तो इसको यूज़ करके मुझे ऐसा नहीं लगा, it was really good. और इसमें तीन DPI मोड है जिसे आप यहाँ से चेंज कर सकते हैं। सेम प्रेस करने के बाद DPI चेंज होंगे, जिस पे आप अलग-अलग टाइमिंग यूज़ कर सकते हैं। DPI का यूज़ अगर थोड़ा सा कहा जाए तो आप गेमिंग में बहुत अच्छे से इसका यूज़ कर सकते हो। गेमिंग में इसके साथ होता क्या है कि ये बटन आपको बहुत ही स्मूथ देता है। अगर आप फोर ऑप्टिक जूम पे हो तो फिर आप इसको प्रेस करके बहुत ही स्मूथ कर सकते हो। और इसकी स्क्रोलिंग की बात की जाए तो इट्स स्मूथ और क्लिकिंग की थोड़ी साउंड आती है, but it's quite good, you will like to feel it like nice. और uh, इस mouse को मैंने uh, अभी तक uh, चार से पाँच घंटे कंटिन्यू यूज़ किए हैं। आपको यूज़ करने के बाद ऐसा नहीं होता है कि आपके एंकल में पेन हो रहा है, ऐसा कुछ नहीं। ये बहुत ही स्मूथ है। आई I mean mean, uh, कहा जा सकता है कि ये अपने प्राइस रेंज में बहुत ही बेस्ट प्रोडक्ट है। आप इस प्रोडक्ट के साथ जा सकते हो। और इसकी प्राइसिंग की बात की जाए तो ये 350 के आसपास मिल जाता है आपको। amazon पे भी ये अवेलेबल है, बट मैंने इसे ऑफलाइन परचेज़ किया क्योंकि मुझे इसकी बहुत नीड थी, तो इसे मैंने 400 में परचेज़ किया है। और अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगती है तो सब्सक्राइब टू our channel, जिससे अपने पैसे से मैं किसी प्रोडक्ट को ख़रीद करके आपको दोबारा रिव्यू दिखा सकूँ। Thank you.